Hello hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपने स्टडी को मज़े में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, सुबह का मॉर्निंग का टाइम है, आप लोग बाहर का नज़ारा देख सकते थे। तो एकदम अंधेरा पड़ा हुआ है, तो मैं आई बाहर निकल करके सबसे पहले मैंने कर्टेंस को उठाया है जिससे कि खुली हवा आ सके अंदर। और उसके बाद में सबसे पहला जो काम रहता है ब्रश करना, तो यहाँ पर ब्रश कर ले रही हूँ मैं जल्दी से। तो मैं वॉक करने बाहर नहीं जाती हूँ, जैसे कि आप लोगों को पता है, मेरी पिछली वीडियो में भी मैं काफ़ी बार आप लोगों को बता चुकी हूँ। तो यहीं पर थोड़ा सा मैं वॉक कर ले रही हूँ ब्रश करते करते। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मेरा कुछ रूटीन चल रहा है और आज ब्लॉग काफ़ी दिनों बाद आ रहा है। कुछ कुछ परे पर्सनल इश्यूज़ थे जिसके वजह से मैं वीडियो नहीं लेकर के आ पा रही थी, बट कोई बात नहीं है। अब आज के बाद से आपको रेगुलर और अच्छे अच्छे फुल मोटिवेशनल ब्लॉग आपको देखने को मिलते रहेंगे। मैं आपको डेली अपनी डेली रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी मोटिवेशनल ब्लॉग इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, मैंने जल्दी से ब्रश कर लिया था, देन उसके बाद पंद्रह मिनट अपने आप को दे करके मैंने एक्सरसाइज वगैरह की और उसके बाद मैं आ गई अंदर रूम में। तो सबसे पहले मैंने पानी भी पिया था, जिसकी मैंने वीडियो नहीं बनाई है, बट कोई बात नहीं है। आज मैं बहुत छोटी-छोटी सी वीडियो क्लिप मैंने ऐड की है, तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग आज के ब्लॉग को थोड़ा सा पसंद कर ही लोगे। तो उसके बाद फ्रेंड्स, मैं आ गई थी अपने स्टडी टेबल को अंदर से लेकर के और यहाँ बैठी हूँ मैं आज बीच वाले रूम में और यहीं पर मैं पढ़ाई करूँगी। वैसे तो अभी मॉर्निंग का छः बजे का टाइम हो गया है, क्योंकि सुबह का टाइम हो गया है तो सब लोग ज़्यादातर उठ ही गए हैं, तो अभी मैं यहीं पर बैठूँगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं विश्व का भूगोल पढ़ने वाली हूँ। वैसे तो हम काफ़ी बार जियोग्राफी पढ़ते रहते हैं, जियोग्राफी में हम ज़्यादातर भारत का भूगोल पढ़ते हैं और भारत का भूगोल मैंने बहुत अच्छे से मैंने पढ़ लिया है दो से तीन बार, लेकिन जो विश्व का भूगोल है उसको मैंने अभी ज़्यादा नहीं पढ़ा है, उसका कंसेप्ट्स मेरे को ज़्यादा अच्छे से क्लियर नहीं है। तो मैंने सोचा क्यों ना अभी मेरे पास अच्छे से प्रॉपरली टाइम है तो उस टाइम को मैं अच्छे से यूटिलाइज़ कर लूँ और उस समय में मैं ऐसे सब्जेक्टों को उठाऊँ जो कि मेरे अभी वीक हैं, जिसमें मुझे लगता है कि मुझे अपना और देना है, तो मैं ऐसे सब्जेक्टों को अभी मैं ज़्यादा टाइम दूँगी। तो आज मैं ऑल टाइम ज़्यादातर मैं कोशिश करूँगी कि विश्व का भूगोल आज मैं दो दिन में ख़त्म कर दूँ। वैसे मैं धीरे-धीरे से क्लासेस नहीं ले रही हूँ, मैं आज मैराथन निकाली हूँ विश्व का भूगोल की। जो कुमार गौरव सर हैं उन्होंने विश्व का भूगोल कराया है। एक बार मैं मैराथन देख लूँगी तो उससे क्या होगा, मुझे ऊपरी चीज़ें अच्छे से मुझे पता चल जाएंगी। फिर जब ज्योग्राफी हल्की सी मुझे मेरे माइंड में अच्छे से सेटल हो जाएगी, उसके बाद मैं डीपली पढ़ूंगी। मैं ज़्यादातर जब मैं कोई न्यू सब्जेक्ट उठाती हूँ जिसके बारे में मुझे थोड़ा बहुत पता होता है, फिर उसके बाद मैं क्या करती हूँ, उसके पहले एक मैराथन क्लास लेती हूँ और ऐसे टीचर से लेती हूँ जो कि मुझे ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाए।
या तो कुमार गौरव सर हुए या खान सर हुए, मतलब ये ऐसे कुछ टीचर हैं जिनका हम लोग पढ़ते हैं ना तो बहुत अच्छे से हमें चीज़ें माइंड में सेट हो जाती हैं। तो मैं एक बार मैराथन लेती हूँ, मतलब इट मीन्स एक बार मैराथन लेने से क्या होता है कि हम पूरा क्राइटेरिया को कवर कर लेते हैं, हमें सारी चीज़ों के बारे में थोड़ी थोड़ी नॉलेज हो जाती है। फिर उसके बाद उसमें डीपली घुसते हैं, उसके बाद आप टॉपिक वाइज आप घुस सकते हैं। उससे क्या होगा, टॉपिक वाइज जब आप क्लासेस अटेंड करोगे तो आप उसमें डीपली घुस करके आप उसके बारे में जानकारी बटोर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैंने कुमार गौरव सर की वर्ल्ड की विश्व का भूगोल की मैराथन क्लासेस ली है और उसे मैं अटेंड करूँगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से मेरी क्लासेस चल रही हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी अपनी अच्छे से स्टडी को कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, उसके बाद जैसे कि आप लोग को पता है कि डेली ज़्यादातर मेरा आठ साढ़े आठ बजे तक मैं ब्रेक लेती ही लेती हूँ, क्योंकि हमें लंच सुबह मॉर्निंग में ही जल्दी बनाना होता है। तो मैं यहाँ पर रोटियाँ सेक चुकी थी, सब्जी भी एक तरफ बन रही थी और दूसरी तरफ मैंने यहाँ रायते में दे रही थी तड़का। आज मैंने पालक का रायता बनाया हुआ है और साथ ही साथ मैं किचन को भी क्लीन कर दे रही हूँ और हाथे लगे उसके बाद मैं बर्तन भी साफ़ कर दूँगी। तो फ्रेंड्स, घर की क्लीनिंग वगैरह की मैंने, बहुत सारे काम हो जाते हैं चुटर मुटर घर के जो कि डेली के होते हैं और कभी ख़त्म ही नहीं होते हैं, जिसकी मैंने वीडियो नहीं बनाई और थोड़ी सी मैंने क्लिप बनाई हुई डस्टिंग वगैरह की, तो वो वीडियो मतलब एकदम क्लियरिटी नहीं थी उस वीडियो में, तो मैंने वीडियो को उस क्लिप को मैंने इसमें ऐड नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आलू बैंगन की सब्ज़ी है, इसे मैं देख रही थी, चेक कर रही थी बन गई या नहीं बन गई, तो नाइन्टी परसेंट लगभग बन ही गई है, हल्का सा मैं ढक करके रख दूँगी तो वो भी बन जाएगी। तो इसी तरीके से पढ़ाई के साथ साथ घर के भी काम चलते रहते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा ब्रेक लिया क्योंकि खाना वगैरह बनाई, एक से डेढ़ घंटा प्रॉपरली मैं एक जगह खड़ी रही। अब मैं बैठ गई हूँ थोड़ा सा। और यहाँ आगरा का मशहूर पेटा मेरा भाई लेकर के आया था, कल नाइट को गया था आगरा, कल सॉरी कल दिन में गया था घूमने, तो नाइट को लौट करके आया, तो वहाँ से लेकर के आया है। तो आप लोग भी खा लीजिए आगरा का मशहूर पेटा। और मुझे ये सूखा वाला ही पेटा पसंद आता है, जो चाशनी वाला और पान पेटा वगैरह होते हैं ना, वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आते हैं, मुझे यही सूखा पेटा पसंद आता है। फिर उसके बाद फ्रेंड घर की क्लीनिंग की, जैसे कि नॉर्मली करते हैं, झाड़ू पोंछा और वही डस्टिंग वगैरह वो सारे किए। फिर अपने पर्सनल काम किए, नहाना धोना और सारी चीज़ें, वो सारे काम करने का दोपहर का टाइम है ये एक बजे का। और मैं फिर से बैठ गई हूँ स्टडी करने के लिए, और जहाँ से मैंने ज्योग्राफी की क्लास छोड़ी थी मैं वहीं से आगे से कंटिन्यू करूँगी। और फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ कुछ अलग टॉपिक पर। तो आज मैं आप लोगों से क्वेश्चन करूँगी, क्या आप लोग supertet का इंतज़ार करते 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 परेशान हो गए हैं? अगर आप लोगों का जवाब हाँ में है तो आप लोग ये वीडियो आगे ज़रूर देखना।
तो फ्रेंड्स, जैसे कि मुझे लगता है कि मेरे तरीके से काफ़ी सारे लोग होंगे और मुझे तो लगता है कि अपने यूपी में 80 परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो कि बीएड या डीएलएड किए हुए हैं, बीटीसी करे हुए हैं। और 80 परसेंट में से भी 70 परसेंट ऐसे लोग हैं जिनका UPTET और ctet निकला हुआ है, क्वालिफाइड है, बट कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, बस supertet का वेट कर रहे हैं। वेट करते करते भी मुझे लगता है supertet का सिलेबस भी लोगों ने ना जाने कितनी बार कंप्लीट कर लिया होगा, दो से तीन बार तो आराम से कंप्लीट हो गया होगा, मुझे तो ऐसा लगता है, अगर जो लोग वो सीरियसली पढ़ रहे होंगे तो वो। लेकिन हमारे हाथ क्या लगा, कुछ भी नहीं। और ऐसा काफ़ी लोग, ऐसा भी बच्चे कर रहे हैं जिन लोगों ने डीएलएड कर लिया है तो फिर वो सोचते हैं चलो बीएड भी कर ले रहे हैं, और जो लोग बीएड कर चुके हैं वो लोग सोच रहे हैं चलो डीएलएड कर ले रहे हैं। इस तरीके से करते करते उन लोगों के पास दोनों डिग्री आ गई हैं, लेकिन जॉब नहीं आई है किसी के भी हाथ। तो फ्रेंड्स, मैं तो आप लोगों से यही सलाह दूंगी, यही एडवाइस दूंगी कि आप लोग supertet के साथ साथ आप अदर एग्ज़ाम को भी देख सकते हैं, अदर एग्ज़ाम की भी प्रिपरेशन कर सकते हैं। लेकिन हाँ, अदर एग्ज़ाम के साथ साथ आप अपनी तैयारी को इस कदर रखिएगा कि जब भी आपके सामने कोई भी एग्ज़ाम आए तो आप उसे फाड़ दें। कोई भी एग्ज़ाम से मतलब है मेरा supertet. supertet के फ़िलहाल तो कोई आसार लग नहीं रहे हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं सारी चीज़ें, जैसे कि सुनने में आ रहा था कि हमारा शिक्षा आयोग का गठन होना है, गठन होना है, और काफ़ी सारे कोचिंग सेंटर वाले लोग हैं वो भी बोल रहे हैं कि हाँ गठन हो गया है, गठन हो गया है, उसके जो सदस्य हैं वो लोग नियुक्त हो गए हैं लोग, लेकिन जो मेन सदस्य जो होता है अध्यक्ष, किसी भी आयोग का जो मेन सदस्य होता है वो होता है अध्यक्ष, लेकिन हमारे अध्यक्ष जी का अभी चुनाव नहीं हुआ है। इसमें आवेदन किया गया था अध्यक्ष पद के लिए, जो कि जो कमेटी बैठी गई थी उसका चुनाव करने के लिए, जो जिस तो वो उस कमेटी को कोई भी एक आदमी, एक पर्सन उन्हें योग्य नहीं लगा अध्यक्ष रूप से, तो इस वजह से अध्यक्ष रूप अध्यक्ष अभी तक कोई भी नहीं चूज़ हुआ है, यानी कि कोई भी नियुक्त नहीं हुआ है, तो इस वजह से अभी वो अधूरा ही काम चल रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं जो कि सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा बोला जाए तो पंद्रह दिन एक महीने का काम था ये आयोग, शिक्षा आयोग का गठन होना, लेकिन उन लोगों ने डेढ़ से दो साल कर दिए, इसी सारी चीज़ों में निकाल दिए, शिक्षा आयोग का गठन, शिक्षा आयोग का गठन, शिक्षा आयोग का गठन। ना जाने कब शिक्षा आयोग का गठन बनेगा, फिर उस उसके बाद ना जाने कब शिक्षा सॉरी शिक्षक भर्ती आएगी। तो इस तरीके से मुझे लग रहा है अपना टाइम अब वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि पाँच साल बहुत होते हैं, हम लोगों ने अपना टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट कर दिया है। अब मुझे लगता है कि हम किसी और एग्ज़ाम की तरफ मूव ऑन कर लें, उसी में हमारे लिए ज़्यादा भलाई है। इसी के साथ फ्रेंड्स अब इस वीडियो का मैं एंड कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।